दोस्तों, स्वागत है आपका Knowledge Coach यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जीएसटी के दस इंपॉर्टेंट टास्क के बारे में जो आपको इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस से पहले करने बहुत ही ज़रूरी हैं। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं, जान लेते हैं दस इंपॉर्टेंट टास्क के बारे में। सबसे पहला जो आपका इंपॉर्टेंट टास्क है ये है कि अगर आपके पास से अभी तक कोई भी आईटीसी का क्लेम छूट गया है, जुलाई दो हज़ार सतारह से लेके अभी तक अगर आपका कोई भी आईटीसी का क्लेम छूट गया तो आपके पास ये लास्ट चांस है इसको क्लेम करने का। इसके लिए जो लास्ट डेट है इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस है। इसके बाद आप आईटीसी को क्लेम नहीं कर सकोगे। दूसरा जो इंपॉर्टेंट टास्क ये है कि अगर आपने अभी तक जो भी अपनी जीएसटी के रिटर्न्स फाइल किए हैं, अगर आप उसमें कोई भी करेक्शन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपके पास लास्ट डेट इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस है। आप इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस से पहले आपकी जीएसटी की रिटर्न्स जो आपने फाइल किए उसमें करेक्शन कर सकते हैं। तीसरा जो इंपॉर्टेंट टास्क है कि आपने अभी तक अगर G S T R one, three B, G S T R four अभी तक अगर आपने फाइल नहीं की है तो आप इसे इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस तक इसे विदाउट लेट फीस इसे फाइल कर सकते हैं। चौथा जो सबसे इंपॉर्टेंट टास्क है, अगर आपने I T C zero four जो एक जो वर्क की रिटर्न है अगर आपने उसे अभी तक फाइल नहीं किया है स्टार्टिंग से लेके यानी जुलाई दो हज़ार सतारह से लेके अभी तक अगर आपने इसे फाइल नहीं किया है तो आप इसे भी इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस से पहले विदाउट लेट फीस या पेनल्टी के इसे फाइल कर सकते हैं। फिफ्थ जो हमारा इंपॉर्टेंट टास्क है ये है कि आप अपनी G S T R three B और G S T R one के को रिकनसाइल कर लीजिए, यानी जो भी आपने G S T R three B में अपनी सेल्स की अमाउंट या फिगर्स जो भी डाली हैं या जो भी आपने उसमें लाइबिलिटीज दिखाई है उसको G S T R one से एक बार उसे रिकनसाइल कर लीजिए, क्योंकि ये आपके बैलेंस शीट के लिए का भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसी नेक्स्ट हमारा जो टास्क है वो है कि आपने जो भी आईटीसी क्लेम किया है थ्री बी में उसको टू ए के साथ आपको रिको कर लेना भी बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि आप उसी आईटीसी को क्लेम कर सकते हो जो आपके G S T R two A में दिखाई दे रहा है। अगर आपको G S T R two A में नहीं दिखाई दे रहा है तो आपको अपने जो भी आपका सप्लायर है आपको उसको कॉल करना है और उसे रिटर्न्स फाइल करानी है ताकि आपके G S T R two A में रिफ्लेक्ट हो जाए। और नेक्स्ट जो हमारा टास्क है वो ये है कि अगर आपने कोई भी आईटीसी अभी तक गलती से ले लिया है या वो इनएलिजिबल आईटीसी था और आपने उसे ले लिया है तो आप उसे रिवर्स कर सकते हैं, इसके ऊपर भी आपको कोई इंटरेस्ट या पेनल्टीज नहीं लगेगी। इससे नेक्स्ट जो हमारा इंपॉर्टेंट टास्क है जीएसटी फरवरी की जो जीएसटी की रिटर्न्स हैं उसको भी आप इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस से पहले फाइल कर दें। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट टास्क जो आता है, कंपोजिशन स्कीम में जाना चाहते हैं तो आपको C M P zero two form जो है उसको फाइल करने की भी लास्ट डेट इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस है। अगर आप दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए कंपोजिट स्कीम में जाना चाहते हैं तो आप इसे फाइल कर दीजिए। लास्ट हमारे इंपॉर्टेंट टास्क को वो एल यू टी।
आपको एल यू टी की जो हमारी वैलिडिटी होती है एक साल के लिए होती है, एक फाइनेंशियल ईयर के लिए होती है, यानी कि एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक। अगर आपने इस एल यू टी का रिन्यूअल नहीं कराया तो आपको जो एक अप्रैल को आप एक्सपोर्ट करोगे तो आपको उसके ऊपर जीएसटी पेड करना पड़ेगा और बाद में आपको उसका रिफंड लेना पड़ेगा। इसलिए आप अगर अभी तक आपने एल यू टी की रिन्यूअल नहीं कराई है तो आप इसे रिन्यू करा लीजिए। इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है, आपको उसे कैसे रिन्यू कराना है आप उस वीडियो को देख के उसे रिन्यू कर सकते हैं। ओके दोस्तों, thank you. अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा और इसी तरह की अपडेट और अकाउंट्स की प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए हमारे Knowledge Coach चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Okay, thank you.